दोस्तों, भोजपुरी के मशहूर कलाकार गोपाल राय की हालत इन दिनों खराब बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि उनका स्वास्थ्य गंभीर रूप से खराब हो चुका है, जिस कारण से वो कोई काम नहीं कर पा रहे हैं, उनके पास कोई काम नहीं है और वो लगातार बेड पर पड़े हुए हैं। बताया जा रहा है कि उनके पैर में, उनके घुटने में प्रॉब्लम आ चुकी है, जिस वजह से वो चल फिर नहीं पा रहे हैं और उनके पास पैसे भी नहीं हैं कि वो अपने इलाज को सही तरीके से करा पाएँ। दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि ढाई सौ से अधिक फिल्मों में काम करने वाले कलाकार की आज इतनी बुरी स्थिति कैसे हो गई। जो व्यक्ति इतना बढ़िया अभिनय कर रहा था, इतना बढ़िया एक्टर था, कलाकार था, जिसे लोग इतना पसंद कर रहे थे और जिसकी एक अच्छी खासी फैन फॉलोइंग थी, उसके बाद वो इतनी बुरी स्थिति में कैसे हो सकता है। गोपाल राय ने ये बताया कि वो भोजपुरी के जो सुपरस्टार हैं, चाहे वो मनोज तिवारी हो, रवि किशन हो और खेसारी लाल हो, चाहे पवन सिंह हो, उन्होंने सबसे मदद मांगा, सबके सब सबके यहाँ उन्होंने हेल्प लेने का प्रयास किया, मगर कहीं से उन्हें मदद नहीं मिली। ऐसा नहीं कि कोई मदद नहीं कर सकता, इतने बड़े बड़े सुपरस्टार हैं, वो तो इनका ऐसे ही कर सकते हैं। गोपाल राय का ये कहना है कि वो भोजपुरी के जितने भी सुपरस्टार हैं, दिग्गज कलाकार हैं, उनके पास वो कई बार फ़ोन कॉल्स कर चुके हैं। फ़ोन कॉल्स कोई उनका उठा नहीं रहा है, फ़ोन कोई उठाता भी है तो उनके मैनेजर होते हैं, फिर वो कोई बात नहीं करवाता और जिस वजह से वो काफ़ी परेशान हो गए हैं। कोई कलाकार जितने भी सुपरस्टार हैं, कोई उनसे मिलने नहीं आ रहा है, कोई उनकी हालचाल नहीं ले रहा है, कोई उनकी मदद नहीं कर पा रहा है, जिस वजह से उनकी स्थिति और बिगड़ती जा रही है। जितने भी पत्रकार हैं उनके पास जा रहे हैं, उनकी हालचाल पूछ रहे हैं और लगातार उनकी वीडियो सोशल मीडिया पे चल रही है। वो बता रहे हैं कि किस तरीके से भोजपुरी इंडस्ट्री के जो कलाकार हैं उनके साथ व्यवहार कर रहे हैं। तो प्रश्न यह है कि जितने भी भोजपुरी के सुपरस्टार हैं, जब भी कोई बात आती है तो ये कहते हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री एक परिवार की तरह है, हम सब एक साथ हैं, एक साथ रहते हैं, एक, एक दुख, दुख और सुख में मिल मिला मिल के रहते हैं। तो दिक्कत यह है, भोजपुरी इंडस्ट्री एक परिवार की तरह है, तो परिवार का एक बुजुर्ग व्यक्ति इतनी असहाय अवस्था में है, जिसका स्वास्थ्य गंभीर रूप से खराब हो चुका है, तो परिवार के अन्य सदस्य कहाँ हैं, वो क्यों नहीं इनकी मदद कर रहे हैं? सोचिए, एक कलाकार जिसकी इतनी लोकप्रियता हो, जिसकी इतनी फैन फॉलोइंग हो और ढाई सौ से ज़्यादा फिल्मों में वो काम कर चुका हो, फिर भी आज उसको कोई पूछने वाला नहीं है, कोई उसका हाल चाल लेने वाला नहीं है, कोई उसकी सहायता करने वाला नहीं है, कोई उसकी मदद करने वाला नहीं है।
इन दिनों उनकी वीडियो सोशल मीडिया पे लगातार चल रही है। भोजपुरी के एक ऐसे कलाकार हैं जो दिनेश लाल यादव निरहुआ जी के बारे में वो कह रहे हैं कि जब उनकी तबीयत ख़राब थी तो निरहुआ जी उनके पास आए थे, उनको हॉस्पिटल में एडमिट कराया और हॉस्पिटल में वो बैठे रहे, उनकी मदद किया, उनकी हेल्प किया और पैसों से भी मदद किया। तो गोपाल राय जी ये कहते हैं कि दिनेश लाल यादव निरहुआ हैं जो उनकी मदद किए, बाकी कोई उनकी सहायता करने आया नहीं। सोचिए कितनी दुख की बात है कि इंडस्ट्री का एक बुजुर्ग व्यक्ति और एक सीनियर व्यक्ति और इतना अच्छा कलाकार आज बिल्कुल असहाय अवस्था में पड़ा हुआ है। दोस्तों, मेरा ये मानना है कि जब व्यक्ति अपने अच्छे दिनों में होता है तो उस, उसके साथ बहुत सारे लोग होते हैं और बहुत सारे लोग उससे जुड़ना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, बातें करना चाहते हैं और उससे मदद मांगने आते हैं, उससे हेल्प लेना चाहते हैं। लेकिन जब जब वही व्यक्ति अपने दुख के दिनों में हो जाता है, संकट के दिनों में हो जाता है और बेड पर अचेत अवस्था में पड़ा रहता है, तो फिर जितने भी उसके चाहने वाले होते हैं, उससे प्रेम करने वाले होते हैं, उनमें से एक बहुत बड़ा तबका, एक बहुत बड़ा समुदाय दूरी बना लेता है, क्योंकि उसको पता होता है कि अब ये किसी काम के नहीं है, हम इनसे कोई मदद नहीं ले सकते, कोई हेल्प नहीं कर सकते। सोचिए दुनिया किस तरीके से रंग दिखाती है, कितने सेल्फिश लोग हैं। हालांकि गोपाल राय एक अच्छे कलाकार हैं, एक अच्छे अभिनेता हैं। जो भोजपुरी इंडस्ट्री के जो बड़े कलाकार हैं, जो सुपरस्टार हैं, उनको सोचना चाहिए कि एक सुपरस्टार बनने में, एक कलाकार बनने में, एक अच्छे कलाकार बनने में कितनी मेहनत लगती है, कितना संघर्ष होता है, कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, तब जाके इंसान निखर करके सामने आता है और अच्छा कलाकार इंडस्ट्री को मिलता है। और हम उसको यूं ही खो दें, हम उसको यूं ही छोड़ दें, ये कितनी शर्मनाक बात है। इससे ये पता चलता है कि हम कैसे इंसान को यूज़ करते हैं, फिर उसको छोड़ देते हैं। जब उसके अंदर काबिलियत होती है, उसके दिन अच्छे दिन होते हैं, तो हम उससे हम कैसे कार्य करवाते हैं, उससे कैसे मदद लेते हैं, फिर जब उसके बुरे वक्त आते हैं तो हम उसको छोड़ देते हैं। इससे ये पता चलता है। ऐसा नहीं होना चाहिए, ये इंसानियत का परिचय नहीं है। आपने देखा होगा कि वो भोजपुरी फिल्मों में कितनी सक्रिय अभिनेता थे, वो लगातार फिल्मों में काम कर रहे थे और भोजपुरी फिल्मों में अक्सर वो पिता की भूमिका में आपको नज़र आते थे, चाहे वो पवन सिंह की फिल्में हो, चाहे वो खेसारी लाल की फिल्में हो, चाहे वो रवि किशन या मनोज तिवारी की फिल्में हो। यहाँ तक कि दिनेश लाल की फिल्मों में भी आपने उनको देखा होगा एक पिता की भूमिका में, और उनके रोल इतने अच्छे होते थे कि फिल्म को सुपर हिट बनाने में उनका एक महत्वपूर्ण योगदान होता था और दर्शक उनको पसंद भी करते थे, उनका अभिनय बहुत अच्छा होता था। तो मेरा ऐसा मानना है कि भोजपुरी के जितने भी बड़े कलाकार हैं उनको गोपाल राय की मदद करनी चाहिए और फिर से उनको भोजपुरी इंडस्ट्री में कमबैक देना चाहिए, वापस लाना चाहिए। दर्शक उनको काफ़ी लाइक करते थे। तो ऐसे किसी नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।